Hello everyone, this is Indra Vikram, welcome to Social School. आज का जो टॉपिक आप डिस्कस करने जा रहे हैं, एंड ऑफ civilisation, बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है ये। क्यों? क्योंकि जनरली वैसे भी जब हम किसी भी टॉपिक की बिगिनिंग और एंड के बारे में डिस्कशन करना शुरू करते हैं तो ऑब्वियसली बात है वो पोर्शन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग तो होगा ही, खासकर अगर वो history का है तो। लेकिन, लेकिन यहां पर थोड़ा सा ट्विस्ट है। क्यों ट्विस्ट है? क्योंकि जब बिगनिंग की बात थी so we were not sure, हम बिल्कुल ये श्योर नहीं थे, कंफर्म नहीं थे कि how the people got settled exactly in this area. मतलब we just tried to trace the settlement की पहले थोड़ा सा एग्रीकल्चर हुआ होगा, रूरल सेटलमेंट, और इसके बाद ग्रेजुअली फिर वो अर्बन सेटलमेंट की तरफ गया होगा। So in the same way there are certain assumptions, there are certain observations जो कि यहां पर आपको पढ़ने को मिलेंगे। फिर भी ये इंटरेस्टिंग होने वाला है ये इसलिए क्योंकि बहुत ही मिस्टीरियस तरीके से, मतलब इनकी जो शुरुआत है यानी कि बिगिनिंग है और इनका जो डिक्लाइन है या जो एंड पोर्शन है, दोनों ही क्या है, मिस्टीरियस हैं, रहस्य से भरे हुए हैं। तो अब एंड की बात करते हैं कि कैसे ये इतनी विकसित सभ्यता जहां पर आर्ट्स आपने देखा, टेक्नोलॉजी आपने देखी, ट्रेड आपने देखा, कॉमर्स आपने देखा, एग्रीकल्चर आपने देखा, ठीक है, एक बहुत बढ़िया तरीके से टाउन प्लानिंग देखी आपने, वो सिविलाइजेशन बिना अपने इन सारे क्वालिटीज को ट्रांसमिट किए हुए एकदम से गायब हो गई है। और आपको इसके बाद देखो इसी चैप्टर के साथ में नेक्स्ट चैप्टर का बैकग्राउंड भी बन जाएगा, जो चैप्टर टू पढ़ोगे ना उसका भी बैकग्राउंड बन जाएगा, और चीजें बड़ी अलग तरीके से शुरू होंगी जब आप चैप्टर टू में पढ़ना शुरू करोगे। ऐसा कुछ भी नहीं है कि चैप्टर वन से चीजें सारी रिलेट होती हुई चैप्टर टू की तरफ जाएंगी। क्या देखोगे आप, शहर से फिर अचानक गांव। तो इस तरह के शहर जो अभी आप पढ़ रहे हैं हड़प्पा में, इस तरह के शहर बनने में कई सौ साल लग जाएंगे, और ये बड़ी यूनिक चीज़ है। तो अब इसका आंसर शायद कभी इतिहास के पन्नों में मिल जाए, पर कोई बात नहीं, जब तक नहीं मिलता तो ढूंढते हैं कि क्या हुआ था और कैसे एंड हो गया इंडस वैली के लोगों का। सो क्या कहती है कहानी? <clears throat> देयर इज एविडेंस। हमें क्या है, around 1800 before common era, around this time. अब हड़प्पा का या पूरी हड़प्पन सिविलाइजेशन का जो टाइम पीरियड है वो डिफरेंट डिफरेंट है, लेकिन फिर भी हम यहां पर एज पर द बुक, अपनी बुक के हिसाब से 2600 टू 1900 मान के चलते हैं, ठीक है। तो 2600 to 1900 before common era BCE, this is the timeline कि इस दौरान हमें सेटलमेंट्स के एविडेंसेस मिलने शुरू हो गए बहुत बढ़िया से। ये मैच्योर हड़प्पा का बेसिकली क्या है, सेटलमेंट पीरियड है। इसके पहले से भी छोटे-छोटे सेटलमेंट्स मिलने शुरू हो गए थे, और इसके बाद भी ऐसा नहीं है कि एविडेंस एकदम से खत्म हो जा रहे हैं या फिर जो सिविल सेटलमेंट है वो पूरी तरीके से खत्म हो जा रहा है। मतलब ऐसा हुआ कि है ना, मतलब अचानक से सो के उठे और सब देखा कि सब <clears throat> कुछ ही लोग सो के उठे हैं और फिर दूसरे दिन वो भी सो के नहीं उठे, ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। तो यहां पर ये टाइमलाइन है, इसके काफी पहले से थोड़ा सा कुछ कुछ एविडेंसेस हैं और इसके बाद कुछ एक सौ साल तक, दो सौ साल तक, तीन सौ साल तक इस तरह से एविडेंसेस मिलते रहे, लेकिन फिर धीरे धीरे अचानक से कुछ ऐसा हुआ कि हमें कुछ भी नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो ये जो रफ टाइम लाइन है, इस रफ टाइम लाइन में आप देख रहे हो अराउंड 1800 बिफोर कॉमन एरा, मतलब इसके बाद की बात है, ठीक है, आफ्टर 100 ईयर्स। तो अब ये क्या है, लेटर हड़प्पन फेज। तीन पार्ट्स में आपने पढ़ा था, याद करो जल्दी से। हड़प्पन सिविलाइजेशन जब आपको मैं बता रहा था, बिगिनिंग वाला चैप्टर आप याद करो, तो बिगिनिंग वाला जो चैप्टर है, मतलब बिगिनिंग वाला टॉपिक भैया, बिगिनिंग वाला जो टॉपिक है, ये जब आप याद करोगे तो इसमें मैंने आपसे कहा था ना कि जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है ये तीन पार्ट्स में डेवलप हुई है, अर्ली, मैच्योर और लेटर हड़प्पन, मतलब there are three phases. This is the beginning, जब बहुत ही अर्ली रूरल सेटलमेंट आपको देखने को मिल रहा है। When that rural settlement reached to its peak of the development, development किस तरीके का, जो अर्बन डेवलपमेंट था, ट्रेड कॉमर्स डेवलप हो गया, इनके बीच में मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज और सारी चीजें जो है वो प्रॉपर हो गई, टाउन प्लानिंग जो है अपने पीक पर पहुंच गई, तो ये मैच्योर फेज है। एंड then we started certain और we are noticing certain kind of decline. Certain kind क्या, एक तरीके का प्रॉपर डिक्लाइन देखने को मिलता है, जहां पर अलग-अलग अभी आप पढ़ोगे कि क्या-क्या देखने को मिला, जिसके बाद ऑब्जर्वेशन से ये पता लगा कि अच्छा ऐसा हो सकता है। तो again assumptions are there because there is no one definite reason behind the decline of Indus Valley civilization. यानी हड़प्पन सिविलाइजेशन के पीछे, के पतन के पीछे कोई एक निश्चित कारण नहीं है, ध्यान रखिएगा, इस बात को दिमाग में बैठा लीजिए। तो 1800 before common era, this is a time period most of the mature Harappan site, ज्यादातर ये जो हड़प्पन मैच्योर हड़प्पन साइट की बात हम यहां पर कर रहे हैं, ये ज्यादातर मैच्योर हड़प्पन साइट्स क्या हैं, जैसे कि चोलिस्तान हो गई, हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, ये सब कुछ। तो इन जगहों पर हमें अबंडन यानी कि इस जगहों को छोड़कर चले जाने के प्रमाण मिलते हैं। क्या हुआ, कैसे हुआ होगा और कौन सा ऐसा कारण था कि यहां पर रह रहे जो लोग थे उन्होंने इस जगह को छोड़कर त्याग कर दूसरी जगह जाना डिसाइड किया होगा। कुछ ना कुछ पॉसिबल रीजन रहे होंगे जिनको आप इस वीडियो में समझोगे। पूरा का पूरा वीडियो इसी के ऊपर डेडिकेटेड है कि how that civilization came to that end. ठीक है, चलो साइमल्टेनियसली साथ साथ अब हमें पहला एविडेंस ये मिल गया कि यहां पर एबंडन, यानी जब आप एक्सकेवेट कर रहे हो तो आपको इस तरह से कुछ ऐसा सीन क्रिएट हो रहा है, देख के फर्स्ट साइट में पहली ही नजर में देख के समझ में आ रहा है कि यार यहाँ पे कुछ छोड़ के लोग गए, कुछ कंडीशन ऐसी दिख रही है बर्तनों की, ऑर्नामेंट्स की, पॉट्स की, कि इनको छो-, छोड़ के चले गए हैं इस एरिया को। ठीक है, <clears throat> क्योंकि प्रॉपर प्रॉपर सब कुछ बना हुआ है और वो डिस्ट्रॉय हुआ नहीं इस तरह से जैसा डिस्ट्रॉय उसको होना चाहिए था, ठीक है ना। कुछ और ऐसे एविडेंसेस मिल रहे हैं वहाँ पे जो इंडिकेट करें कि कोई और चीज़ आई होगी जिसकी वजह से ये ख़त्म हुए, बीमारी या कुछ इस तरह से। तो सब मिक्स्ड रीजन हो गए यहाँ पे, पूरी खिचड़ी बनने वाली है। सो अबंडन यानी कि ये जगह छोड़ के गए। साथ साथ हमें क्या देखने को मिल रहा है, there was an expansion of population, ठीक है, इनटू द न्यू सेटलमेंट। तो एक इंडिकेशन आर्कियोलॉजिस्ट को ये मिल रहा है कि पॉइंट ए से लोग लेफ्ट कर रहे हैं, ठीक है, सेटलमेंट को लेफ्ट कर रहे हैं और वो दूसरे पॉइंट बी या पॉइंट सी पर जाकर बस रहे हैं। तो हमें यहां पर क्या मिल रहा है, हमें यहां पर एक्सपेंशन ऑफ पॉपुलेशन, जिन जिन एरियाज में कंपैरेटिवली पहले जिस जिस अमाउंट में लोग रह रहे थे ना, तो इनके कंपैरिजन में दूसरे सेटलमेंट्स में जो कि आप नेबरिंग ज्योग्राफिकल एरिया की बात कर रहे हैं, मतलब आसपास में जहां पर इंडस वैली ही है उसके और आगे की तरफ आप बढ़ेंगे जब, ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक्सटेंट अगर आप देख लो, ऊपर जम्मू कश्मीर मांडा से लेके इधर आओगे, ठीक है, साउथ की तरफ आपको मान लो इधर सिंध चल लो या इधर महाराष्ट्र की तरफ चल लो, दायमाबाद वगैरह ऐसा, ठीक है। फिर इधर आप अगर जाओगे <clears throat> ईस्ट की तरफ तो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश का जो पोर्शन हो गया, आलमगीरपुर वाला जो इलाका हो गया, ठीक है, ये जो है वो एक्सट्रीम पॉइंट्स हैं नॉर्थ साउथ और ईस्ट के। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर नए सेटलमेंट्स ईस्टर्न पोर्शन की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं थोड़ा थोड़ा सा। क्लियर है? मतलब ये अगर मैं कहूँ यहाँ पर जैसे ये इंडिया का पोर्शन हो गया, ठीक है, ठीक है ऐसा, और ये सेटलमेंट ऐसी बसी हुई, तो ज़्यादातर पूरा अभी ये सेटलमेंट ऐसी थी, अब ये सेटलमेंट का कुछ हिस्सा जो है मतलब ईस्टर्न पार्ट की तरफ भी थोड़ा सा शिफ्ट हुआ है। तो गुजरात, हरियाणा और वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश का जो वेस्टर्न पार्ट है, इधर आपको नए सेटलमेंट जहां पर थोड़ा सा कंपैरेटिवली ज्यादा पॉपुलेशन वाले स्ट्रेंथ वाले एरियाज दिखते हैं हमको, मतलब माइट भी जो माइग्रेशन है लोगों का वो थोड़ा सा इस तरफ ज्यादा हुआ होगा, ये इंडिकेट करने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। होपफुली समझ में आ गया होगा आपको। सो नए सेटलमेंट्स हमें ऑब्जर्व होते हैं, नए सेटलमेंट्स हमें यहाँ पे दिखते हैं, और वो नए सेटलमेंट्स किन एरियाज पे ज्यादा एक्सपैंड हो रहे हैं, किन एरियाज पे ज्यादा सेटल हो रहे हैं, गुजरात की तरफ, हरियाणा की तरफ सेटल हो रहे हैं, और इसके अलावा उत्तर प्रदेश के वेस्टर्न पोर्शन की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। This is the reason. Hopefully ये क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं। If in the few Harappan sites that continued to be occupied after 1900 before common era, कुछ कुछ ऐसे हड़प्पन साइट्स हैं, ठीक है, जो कि आपको कंटिन्यूटी में मिलेंगी। यहां पर ऐसा नहीं है कि आपको मतलब एक बार एक्सटिंक्ट हो गया तो फिर उसके कोई नामो निशान नहीं मिल रहे हैं, हमें ये भी एविडेंस मिल रहे हैं, ठीक है। 1900 before common era means the year जहां से एक्सटिंक्ट के आपको निशान मिलने शुरू हो जाते हैं। लेटर हड़प्पन फेज जो है वो शुरू हो गई है बेसिकली, या लेटर हड़प्पन फेज जारी है उस समय, ऐसा कह सकते हैं, ठीक है, चल रही है बेसिकली। तो ये वो टाइम है 1900 बिफोर कॉमन एरा का, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ कुछ सिविलाइजेशंस जो हैं या कुछ कुछ हड़प्पन साइट्स जो हैं वहां पर लोग रह रहे हैं इस टाइम के बाद भी, यानी लेटर हड़प्पन फेज में भी आपको प्रॉपर सेटलमेंट मिल रहे हैं काफ़ी जगहों पर। कुछ कुछ जगह तो माइग्रेट हो गए, कुछ कुछ जगह आपको मतलब खाली पूरी वीरान जगह मिलती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि 100% साइट्स पे ऐसे ही है कि 100% साइट्स जो है वो छोड़ छाड़ के रातों रात निकल लिए लोग, ठीक है। कुछ कुछ जगहों पर ये लोग बसे हुए हैं, क्लियर है। <clears throat> यहां पर हमें क्या देखने को मिलता है, जहां पर लोग बसे हुए हैं यहां पर हमें किसी तरीके का कुछ परिवर्तन देखने को मिलेगा। क्या है वो? There appears to have been a transformation, ठीक है। यहां हमें बड़े लेवल पर ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिलता है, बड़े लेवल पर कुछ परिवर्तन देखने को मिलता है। अब ये नोटिसेबल परिवर्तन है कि साइट्स वही हैं, हड़प्पन साइट्स हैं, ठीक है, और उन्होंने अपने आप को उस एरिया में सेटल किया हुआ है, ठीक है। ये इतिहासकार समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ये लग तो हड़प्पन साइट की तरह ही रही हैं, ठीक है, लेकिन यहां पर जो पैटर्न है, जो कल्चरल टाइज होने चाहिए एक्चुअल मैच्योर हड़प्पा से, वो कल्चरल टाइज थोड़े से हमें अलग मिल रहे हैं। तो हमें क्या ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिल रहा है, अ काइंड ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिल रहा है ऑफ मटेरियल कल्चर, ठीक है। जो मटेरियल कल्चर है, यानी कि जिस तरह का मटेरियल इस्तेमाल होता था, जो सामग्री बनी हुई होती थी, जो बनने के कंस्ट्रक्शन वगैरह के जो पैटर्न थे अभी तक के, उनमें हमें थोड़ा सा ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिलता है। क्लियर है कैसे? Marked by the disappearance of the distinctive artifacts. देखो मैंने कहा जो आर्टिफैक्ट्स आपको मैच्योर हड़प्पा पे मिल रहे थे, ठीक है, वो आर्टिफैक्ट्स आपको यहां पे नहीं मिल रहे हैं, यहां पर नए ही तरीके का कुछ है। जो यूनिफाइड सिस्टम मेजरमेंट का, जो यूनिफाइड सिस्टम आपको मिल रहा था क्राफ्ट प्रोडक्शन में, जो डाइवर्सिटी मिल रही थी आपको और पैटर्न जो मिल रहा था आपको क्राफ्ट प्रोडक्शन में, इसके साथ साथ जो आपको सील वगैरह में यूनिफॉर्मिटी मिल रही थी, वो सब कुछ यहां बदले हुए रूप में देखने को मिल रही। तो अब ये क्या मार्क कर रहा है कि हो सकता है ये उस व्यवस्था के द्वारा रेगुलेट नहीं हो रहा था। This culture was not regulated by that Harappan system, ठीक है, क्योंकि तभी तो यहां पर डाइवर्सिटी देखने को मिल रही है, मतलब उससे डिफरेंट है काफी कुछ। So disappearance of the distinctive artifacts, यानी जो खास तरीके का आर्टिफैक्ट्स, चाहे वो पॉटरी की बात कर रहा हूं मैं, चाहे वो क्राफ्ट्स की बात कर रहा हूं मैं, चाहे मैं ऑर्नामेंट्स की बात कर रहा हूं, ज्वेलरी की बात कर रहा हूं मैं, सील्स की बात कर रहा हूं मैं, जो भी मैं कहूं वो आर्टिफैक्ट अब यहां पर उस तरीके से नहीं मिल रहे हैं। क्लियर है, जो कि पहले थे। जैसे स्पेशल टाइप की जो वीड्स बन रही थी। आपने क्राफ्ट प्रोडक्शन वाला जो वीडियो है वो देखा है अबाउट क्राफ्ट प्रोडक्शन, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कितना बेहतरीन तरीके से इनकी कलाकारी थी और कितना बढ़िया, मतलब दिल लगा के काम करते थे कुल मिला के, ठीक है। मोतियों को बनाने का जो पैटर्न था, उनकी जो प्रोसेसेस फॉलो करते थे हड़प्पा के लोग, that is a kind of unique example. तो वो पैटर्न आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। सील्स, अब वैसी वो जो सील बनी हुई थी मेटल की, टेराकोटा की, वो आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। वेट्स का यूनिफाइड सिस्टम जो पूरे इंडस वैली सिविलाइजेशन में एक जैसा था, यूनिफॉर्म था, सिमिलर था, वो यहाँ देखने को नहीं मिल रहा है। तो इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ तो है ना लोचा है। चलो, writing, long distance trade and craft specialisation also disappeared. Harappan civilisation की राइटिंग, काश ये चीज जो है राइटिंग वाला जो पार्ट है ना, ये सबसे मतलब डेंजरस पार्ट है हड़प्पन सिविलाइजेशन में पूरे में, क्योंकि राइटिंग का जो आ, वे है, जो स्क्रिप्ट है, अगर ये थोड़ा बहुत छोड़ के जो गए हैं, इसको हम बहुत अच्छे से डिकोड कर लें, ठीक है, तो हम ये सारा कुछ शायद समझ सकते हैं, मतलब बहुत कुछ हमें एग्जैक्ट रीज़न पता चल सकते हैं हड़प्पन्स के डिक्लाइन के भी। बहरहाल अब जब नहीं पता है तो फिर क्यों सर पीटना अंधेरे में, कोई बात नहीं, प्रयास जारी हैं। So writing, long distance trade, जो मेसोपोटामिया के साथ, इजिप्टियंस के साथ जो लंबा व्यापार चलता था, है ना, बहरीन वगैरह के साथ में जो इनका ट्रेड था, ये सारा जो ट्रेड का है पैटर्न, ये हमें नहीं दिखता है। क्यों? अगले चैप्टर की तरफ चले जाओगे जब, तो अगले चैप्टर में जाते ही तुमको अलग दुनिया देखने को मिल जाएगी। चैप्टर वन और चैप्टर टू के बीच में जमीन और आसमान का अंतर है। चैप्टर वन जहां आपको एक शहर घुमा रहा है, चैप्टर टू वहां पर आपको एक ऐसी जगह लेके जा रहा है जहां पर फिर से गांव जैसी व्यवस्था हो गई है, और वो भी बहुत इनिशियल लेवल के गांव हैं। तो ऐसा क्या ऐसा परिवर्तन आ गया, मतलब कलयुग सतयुग हो गया क्या? तो <laughs> जो कुछ भी हुआ हो, बट यहां पर हमें बहुत लंबे गैप को देखने का मौका मिलता है। मतलब we are observing a long gap, बड़ा लंबा गैप है जिसको फिल नहीं किया जा पा रहा है, कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही है सटीक या एक्यूरेट जो इस पर्टिकुलर, डार्क पीरियड को, ट्रांजिशन पीरियड को फिल कर सके एक्यूरेट इंफॉर्मेशन के साथ में। समझ पा रहे होगे मेरी बात को? तो लॉन्ग डिस्टेंस जो ट्रेड है वो भी यहाँ पे डिसअपियर हो गया है। क्राफ्ट स्पेशलाइजेशन जो था, इनकी जो बनाने की तकनीक थी, बढ़िया बढ़िया तरीके से जो ग्राइंडिंग करते थे, प्रोसेसिंग करते थे, ड्रिलिंग करते थे, ये जो तकनीक है, ये तकनीक भी खो गई है। ये तकनीक आगे आपको देखने को नहीं मिलती है, है ना। इन जनरल ये जिस समय की हम बात कर रहे हैं, मतलब अब जिस दुनिया से आप अगली दूसरी दुनिया की तरफ जा रहे हो, शहर से गांव का जो सफर अब आपका शुरू हो रहा है, रूरल की तरफ वापस जो आपका एक मूवमेंट हो रहा है अर्बन से, इस जगह पर अब घरों को बनाने के, क्राफ्ट्स को बनाने के अलग ही तरीके आपको देखने को मिलेंगे। तो अब यहां पर क्या है, in general far fewer materials were used to make far fewer things, very simple. कि जहां पर एक तरफ हड़प्पा के लोग बड़ा एकदम मैग्नानिमस कंस्ट्रक्शन करते थे और कंस्ट्रक्शन में कितना टाइम और एनर्जी लगाते थे, बहुत एक्यूरेसी के साथ कंस्ट्रक्शन करते थे, वो बारीकियां अब आपको यहां देखने को नहीं मिलेंगी। जैसे ही आप अपने class 12 की बुक के चैप्टर 2 की तरफ बढ़ते हो, वहां पर सोशल पॉलिटिकल इकोनॉमिक फैब्रिक जो है वो पूरी तरीके से चेंज हो जाता है, पूरी तरीके से चेंज हो जाता है। यहाँ पर क्या हो रही है, बहुत छोटे छोटे मटेरियल, बहुत कम अमाउंट के मटेरियल्स, बहुत कम स्किल्स देखने को मिल रही हैं, ठीक है। तो थोड़े थोड़े मटेरियल्स या थोड़े थोड़े चीज़ों का प्रयोग करके बहुत थोड़ी थोड़ी चीज़ें बन रही हैं, क्लियर है। जैसे घरों को बनाने का पैटर्न अब आप देखोगे पूरी तरीके से रूरल पैटर्न देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ट्रेड और कॉमर्स की तरफ आप बढ़ोगे तो पूरी तरीके से बहुत पीछे चले जाएंगे। यहाँ लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड इस्टेब्लिश था और यहाँ पर वही फिर से <clears throat> छोटी छोटी साइट्स या सेटलमेंट्स के बीच में जो इन हाउस ट्रेड होना चाहिए अगर मैं कहूँ, वही है बस, इसके अलावा उससे ज़्यादा नहीं है। Okay, <clears throat> house construction technique deteriorated, घर बनाने की वो उन्नत तकनीक जिनमें पहले तो सड़कें बनाई जाती थी, स्ट्रीट ड्रेन्स बनाए जाते थे, घरों से पानी की निकासी की व्यवस्था, दो तीन मंजिला घर, पक्के मकान यानी कि पकी हुई ईंटों के मकान जो बनते थे हड़प्पा में, और जिन्हें प्रॉपर तरीके से बनाया जाता था कि हम घरों का जो पानी है वो बाथरूम जो है उसके थ्रू स्ट्रीट ड्रेन्स और फिर वो बाहर निकले, ये सारी व्यवस्था खो गई है। ये सारी व्यवस्था अचानक से खो रही है जैसे जैसे आप चैप्टर 2 की तरफ बढ़ रहे हैं। ऐसा क्या हुआ कि ये जो ज्ञान था, ये जो नॉलेज था, ये जो स्किल थी, ये स्किल इनहेरिट नहीं कर पाए आगे के लोग। ये क्वेश्चन अनआंसर्ड है। चैप्टर 2 की तरफ आप जाएंगे, इतिहास में ये पूरी तरह से अनआंसर्ड है। चलो, so house construction techniques deteriorated and large public structures were no longer produced. तो घर बनाने की वो उन्नत तकनीक न जाने कहाँ खो गई है। इसके साथ साथ आप देखेंगे कि वो सारे कंस्ट्रक्शंस या पब्लिक स्ट्रक्चर जैसे ग्रेट बाथ, ग्रेट बाथ जैसी उन्नत चीज, कितने सुंदर तरीके से आपने वो वीडियो देखा जो मैंने सिटेडल वाला और डोमेस्टिक स्ट्रक्चर वाला जिसमें पढ़ाया हुआ है आपको, तो उसमें आपको मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि ग्रेट बाथ का क्या इंपॉर्टेंस है, उसका कंस्ट्रक्शन का पैटर्न जो है वो एक्सप्लेन किया हुआ है। आप, आपने समझा होगा, अगर नहीं समझा है तो उसको समझ लो बहुत अच्छे से, बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो पब्लिक स्ट्रक्चर्स यानी वो वेयर हाउस, वो ग्रेट बाथ, वो सारा कुछ जो बना था वो अब नहीं प्रोड्यूस हो रहा है। इस तरह की बिल्डिंग्स का पैटर्न ही देखने को नहीं मिल रहा है हमें, हमें कुछ अलग ही व्यवस्था देखने को मिल रही है। पता नहीं कौन इतिहास का ये पन्ना खा गया। ठीक है, चलो। तो overall artifacts and settlements indicate a rural way of life. What I am saying कि ऑल ऑफ सडन, और not only all of sudden, ये केवल नहीं है, but we are not able to fill that gap जो हड़प्पा और उसके बाद फिर चैप्टर 2 में जो आपको वैदिक का पोर्शन जोड़ा गया है, इसके बीच में जो गैप देखने को मिलता है ना, इस गैप को हम जैसा चाहिए, जिस ज्ञान से फिल करना चाहिए वो ज्ञान से फिल नहीं कर पा रहे हैं, जिन सूचनाओं से फिल करना चाहिए उनसे बहुत अच्छे से हम फिल नहीं कर पा रहे हैं। ध्यान रखिए, एक्यूरेट की बात करें, जैसा हम आगे अगर रिटर्न एविडेंस की बात कर रहे हैं उसकी बात कर रहा हूं मैं कि आगे प्रॉपर आपके पास ज़्यादा रिटर्न एविडेंसेस हैं, इन रिटर्न एविडेंसेस के बेसिस पर आप चीज़ों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहे हो, रिलेट कर पा रहे हो, मतलब मैक्सिमम चीज़ें आप एक्सप्लेन कर पा रहे हो, लेकिन यहाँ पर वो थोड़ा सा क्लियर नहीं हो रहा, वेग है, ठीक है, <clears throat> छुपा हुआ है अंधेरे में। चलो, सो एक ऐसी विकसित शहरीकृत व्यवस्था जहां इंटरनेशनल ट्रेड देखने को मिलता है, उस इंटरनेशनल ट्रेड से हम एक ऐसी व्यवस्था में चले जाते हैं जहां पर ये पूरी तरह से गायब हो जाता है, और शहरीकृत व्यवस्था से सीधे हम ग्रामीण व्यवस्था यानी रूरल वे ऑफ लाइफ में आ जाते हैं। Alright, <clears throat> in what are called late Harappan, जिसे हम क्या कह रहे हैं, लेट हड़प्पन या उस बाद की जो हड़प्पा की व्यवस्था है, ठीक है, या इसी को सक्सेसर कल्चर कह रहे हैं, ठीक है, जो उत्तराधिकारी कल्चर है, हड़प्पा के उत्तराधिकारी कल्चर हैं। पर क्या सही मायने में उत्तराधिकारी हैं? सक्सेसर तो वो होता है ना जो अपने प्रेडिसेसर की सारी लिगेसी को इनहेरिट करता है, लेकिन क्या ये सक्सेसर्स जो हैं, जो सक्सेसर कल्चर आ रहे हैं, क्या ये अपने प्रेडिसेसर्स की सारी चीज़ों को इनहेरिट कर रहे हैं? नहीं, तो फिर उस मायने में सक्सेसर है भी नहीं एग्जैक्टली, ठीक है। <clears throat> What brought about these changes, कैसे ये परिवर्तन आए, क्या क्या हुआ जिनकी वजह से ये परिवर्तन हुए। अब ये सारा जो पोर्शन है ये डार्क में है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसका इतिहास की किताबों में आपको सटीक जवाब जो मिलना चाहिए वो सटीक जवाब नहीं मिलता, बहुत सारे कारण मिलते हैं, ध्यान रखिएगा। और इन्हीं बहुत सारे कारणों को जोड़कर हम एक ब्रिज बनाते हैं, एक पुल बनाते हैं जो हड़प्पा से आपको अगले चैप्टर की तरफ लेके जाएगा। तो ये जो बहुत सारे कारण हैं, ये पुल बनेंगे, ये ब्रिज बनेंगे, और ये जो ये ट्रांजिशन पीरियड है इस, इस ब्रिज को <clears throat> फिल करेंगे, ठीक है, आपको ले जाएंगे उधर। So what brought about these changes, क्या क्या ऐसा हुआ जो इन परिवर्तनों को लेके आया। बहुत सारे एक्सप्लेनेशंस हैं, देयर आर सेवरल एक्सप्लेनेशंस, ठीक है, बहुत सारे एक्सप्लेनेशंस को यहाँ पर रखा गया है। और इन एक्सप्लेनेशंस में जो कुछ मेजर एक्सप्लेनेशंस हैं उनमें ये कहा जा रहा है कि क्लाइमेट चेंज हुआ, ठीक है।
ये जो रीजन है, इस रीजन में बड़े पैमाने पर भौगोलिक परिवर्तन या क्लाइमेटिक चेंजेस ऑब्जर्व हुए। और क्लाइमेटिक चेंजेस ऑब्वियसली बहुत सारे लाइफ पैटर्न को प्रभावित भी करते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, जिसको हम अपनी मॉडर्न लाइफ में भी क्या कर रहे हैं, फील कर रहे हैं, इसको एक्सपीरियंस कर रहे हैं। तो माइट भी जो सीवियर क्लाइमेटिक चेंजेस ऐसे हुए होंगे जिन क्लाइमेटिक चेंजेस की वजह से लार्ज स्केल पर, जैसे कि आपने वीडियो की शुरुआत में ही समझा कि अबेंडन किया गया है साइट्स को, छोड़ के चले गए हैं, तो बड़े लेवल पर माइग्रेशन हुआ होगा। और जब ये लोग एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट हुए होंगे तो हो सकता है अपने उस कल्चर को, अपने स्कूल को, उसको उस फॉर्म में ना ले गए होंगे, ठीक है, जिस फॉर्म में ले जाना चाहिए। जिन नई जगहों पर सेटल हुए उस नई जगह के पूरे कल्चर और पैटर्न को इन्होंने फॉलो कर दिया, अपना धीरे धीरे भूलते चले गए, कुछ ऐसा ही हुआ हो शायद। तो सबसे पहला ये क्या कह रहा है कि क्लाइमेट चेंज यानी कि जलवायु परिवर्तन हुआ, और जलवायु परिवर्तन ऐसे वैसे भी नहीं, बड़े लेवल पर जलवायु परिवर्तन हुआ होगा जिसने शायद लोगों को माइग्रेट करने पर मजबूर किया होगा, या फिर कुछ और इस क्लाइमेट चेंज की वजह से बड़े लेवल पर लार्ज स्केल पर शायद डिजीजेज या कुछ इस तरह से फैली होंगी, और इन डिजीजेस वगैरह की वजह से माइट भी ये लोग एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हुए होंगे, ठीक है। चलो <clears throat> देन डिफॉरेस्टेशन। अब बड़े-बड़े पैमानों पर, बड़े लेवल पर यहां पर सेटलमेंट ग्रो कर रहा है। तो जब सेटलमेंट ग्रो कर रहा है, आप देख रहे हो बड़े पैमाने पर, तो पॉपुलेशन जैसे जैसे बढ़ेगी तो उस लार्ज पॉपुलेशन को एकोमोडेट करने के लिए आपको घर बनाना या जगहों को खाली करना ही पड़ेगा। तो माइट भी इस पॉपुलेशन को एकोमोडेट करने के चक्कर में इन्होंने जंगलों को साफ किया होगा, क्योंकि जैसे जैसे अब आप इधर बढ़ रहे हो, शुरुआत में वीडियो में मैंने डिस्कस किया कि ये इंडिकेशंस भी मिल रहे हैं कि अब जो पॉपुलेशन है वो नए सेटलमेंट्स की तरफ जब जा रही है तो गुजरात, हरियाणा और वो उत्तर प्रदेश के वेस्टर्न पोर्शन की तरफ जा रही है। ये पूरा जंगली इलाका है, और स्पेशली जब आप उत्तर प्रदेश की तरफ आ रहे हो इधर तो आपको फॉरेस्ट बेल्ट मिल रही है ज़्यादा। तो माइट भी डिफॉरेस्टेशन लार्ज स्केल पर हुआ होगा और इस डिफॉरेस्टेशन ने भी एक तरीके से क्लाइमेट चेंज को ट्रिगर किया होगा। तो ये सारे फैक्टर्स जो है वो इंटरमिंगल्ड हो रहे हैं, मतलब कुल मिला के कोई एक कारण नहीं है, एक एक चेन शुरू हो गई इस तरीके से, एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, और इस तरीके से, है ना, जो फीडबैक मैकेनिज्म आपने सुना होगा, तो वो कुछ इस तरीके से रीजन हमें उसी टाइप का दिख रहा है यहाँ पे। एक्सेसिव फ्लड्स, अब जितने भी यहाँ पे साइट्स हैं, ठीक है, तो आपने बहुत अच्छे से समझा है कि जितनी साइट्स हैं वो सारी की सारी कहाँ पर हैं, वो रिवर बैंक्स पर है, ठीक है, रिवर्स के बैंक पर है, नदियों के किनारे है। इंडस वैली सिविलाइजेशन है, मतलब सिंधु की घाटी पर बसी हुई सभ्यता है। तो सिंधु की घाटी में सिंधु हो गई, झेलम हो गई, चिनाब हो गई, रावी हो गई, व्यास हो गई, सतलज हो गई, ये नदियां जो हैं ये अच्छा खासा वॉल्यूम में पानी लेके आ रही हैं। तो कई बार ऐसा हो सकता है क्लाइमेट चेंज हो ही रहे हैं, ठीक है, इन इन वजहों से माइट भी कभी ऐसी सिचुएशन बनी होगी कि फ्रिक्वेंट फ्लड्स आए होंगे।
ठीक है, फ्रिक्वेंट एक्सेसिव फ्लड्स आए होंगे और इन एक्सेसिव फ्लड्स ने बहुत बड़े लेवल पर बहुत बड़े सेटलमेंट को पूरी तरह से डिवेस्टेट कर दिया होगा। अब फ्लड आता है तो आपको ही पता है, फ्लड के एक्सपीरियंसेस हमें मॉडर्न लाइफ में है कि फ्लड जब आ रही है कहीं किसी पर्टिकुलर जगह पर तो फिर तो उस एरिया का पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, उस जगह का जो पूरा सेटलमेंट है, उस जगह का पूरा इकोनॉमी है, वो सब पूरा तबाह हो गया एक तरीके से। <clears throat> तो माइट भी एक्सेसिव फ्लड्स के सिचुएशन बने होंगे यहाँ पे, ठीक है। द शिफ्टिंग एंड और ड्राइंग अप ऑफ रिवर्स, या फिर ऐसी सिचुएशन हुई होगी कि because of that climate change नदियों में जो पानी का लेवल है वो बहुत तेजी से कम हो गया होगा, ठीक है। सो रिवर्स जो है वो सूख गई होंगी, क्लियर है। To over use of the landscape, इस एरिया का है उन्होंने ओवर एक्सप्लॉयटेशन कर लिया होगा। तो these are the possible reason, और इन रीजंस की वजह से <clears throat> उनको मजबूर हुआ होना पड़े होगा कि भाई उस एरिया को वो छोड़कर दूसरे एरिया की तरफ शिफ्ट हो, ठीक है। तो शिफ्टिंग के लिए, या मैं कहूँ कि माइग्रेशन जो हो रहा है ना, उस माइग्रेशन के लिए ये जो रीजंस बन रहे हैं ये फे-, फेवरेबल रीजंस बन रहे हैं, ठीक है। तो माइग्रेट करने के लिए इन चीज़ों ने फोर्स करा होगा। मतलब ये जो मल्टीपल रीजंस आप देख रहे हैं ना, क्लाइमेटिक चेंज हो गया आपका, डिफॉरेस्टेशन हो गया आपका, एक्सेसिव फ्लड हो गया, ठीक है, <clears throat> ड्राइंग अप ऑफ रिवर्स या शिफ्टिंग अप ऑफ रिवर का पैटर्न कई बार शिफ्ट होता है, ठीक है, ये भी हो जाता है। हालाँकि वो तभी होगा जब फ्लड, एक्सेसिव फ्लड्स वगैरह आएँगे, ठीक है, <clears throat> यानी वॉल्यूम जो है वाटर का जब बढ़ेगा वो नदी में तभी वो शायद अपना कोर्स चेंज करेगी, और क्या, over use of the landscape. So these are the multiple reason, और यू कैन से कि इन सारे कारणों का, इन सारे जो कॉजेज हैं, इन सारे कॉजेज का मिक्स्ड इफेक्ट देखने को मिला होगा यहाँ पे, ठीक है। <clears throat> Some of these causes may hold for certain settlements, ठीक है। <clears throat> अब ये पॉसिबल रीजंस हैं, ये चीज ऐसा नहीं है कि मैं कह रहा हूँ अपने से, ये बुक में ही लिखा हुआ है, और ये जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं उस समय जो एक्सकेवेट कर रहे हैं वो इस तरीके के एजम्पशंस बना रहे हैं। बाद में भी जो हिस्टोरियंस हैं और आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो on the basis of the research इसको इस तरह से लिंक करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ये सब क्या है, the possible effects, the possible causes. तो इनमें से क्या हुआ होगा कि कुछ ऐसे कारण हुए होंगे, ऐसा नहीं कि एक ही कारण है, कुछ ऐसे कारण हुए होंगे या सारे कारणों का मिक्स्ड इफेक्ट देखने को मिला होगा, ठीक है। अब हो सकता है कि ये रीजंस थे, ये कॉजेस थे, बट ऐसा हुआ होगा कि इस कॉज की वजह से, जैसे आपने मोहनजोदाड़ो की मूवी देखी है, आपने मोहनजोदाड़ो मूवी बहुत अच्छे से देखी, हालाँकि मूवीज में तो मसाला होता है कई बार, लेकिन फिर भी उस मोहनजोदाड़ो की मूवी में फ्लड का एक रीजन दिखाया गया है कि फ्लड जो है वो आ रही है, और वो बहुत जो डिवेस्टेटिंग फ्लड है बड़े लेवल पर, वो उस सिटी के डिक्लाइन में जाने का एक रीजन बन रही है। क्लियर? तो वैसे ही यहाँ पर हो सकता है फ्लड जैसी कोई सिचुएशन, तो ये अब आपको आगे एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही है आपकी बुक कि हो सकता है अगर ऐसा रहा भी होगा तो इनमें से कुछ ऐसे सेटलमेंट हुए होंगे ना जो इससे प्रभावित हुए होंगे। मतलब हो सकता है बाढ़ आई होगी तो ऐसी बाढ़ तो अचानक से नहीं आ जाएगी कि वो पूरे के पूरे सेटलमेंट को लेके और तबाह कर देगी, ठीक है, वो कुछ एक पर्टिकुलर एरिया में आई होगी, ऐसा हुआ होगा। तो कुछ सेटलमेंट्स जो हैं, कुछ जो साइट्स हैं, ये साइट्स प्रभावित हुई होंगी, इफेक्टेड हुई होंगी। ऐसा तो होगा नहीं कि सारी साइट्स के साथ ऐसा हो जाएगा। क्लियर है? But they do not explain the collapse of the entire civilization. So this is the prime reason. यहां पर आकर जो है वो गले के नीचे बात थोड़ी सी नहीं उतरती है कि हम यहाँ पर बहुत सारे रीजंस डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन इन रीजन से ये बात तो थोड़ा थोड़ा रिलेटेबल है, थोड़ी सी रिलेटेबल है, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें मिल जाती हैं। तो एक साइट, दो साइट और कुछ कुछ ऐसे सेटलमेंट्स हैं जो इन रीजंस की वजह से, इन कॉजेस की वजह से क्या हुए होंगे, डिवास्टेट हो गए होंगे, डिस्ट्रॉय हो गए होंगे। बट पूरी की पूरी जो सिविलाइजेशन है वो हंड्रेड परसेंट खत्म हो रही है, उसका पूरा कल्चर खत्म हुआ जा रहा है और उसकी जो पूरी स्किल्स थी, उसका जो पूरा नॉलेज है वो एकदम से खत्म हो गया। वो बहुत बहुत नॉमिनल तौर पर आगे गया है। उसमें से जो चीज़ें जानी चाहिए थी, जैसे मैं कहूँ कि अचानक से क्या इतने सारे लोग एकदम से मर गए कि कोई आगे घर बनाने की जो टेक्निक है, ठीक है, टाउन प्लानिंग की जो टेक्निक है, वो आगे पास पास ऑन नहीं कर पा रहा है। तो आगे जाके आपको जो हाउस बनाने की टेक्निक्स हैं, टाउन प्लानिंग की जो टेक्निक्स हैं, वो पूरी तरह रूरल दिख रही हैं, ठीक है। पकी ईंटों का जो इस्तेमाल होना चाहिए था उसका नॉलेज जो है उस तरह से नहीं है जैसा होना चाहिए था। ट्रेड, अचानक से ट्रेड का जो कॉन्सेप्ट था, जो नॉलेज था, वो खत्म हो गया। तो ये कैसे एकदम सारे के सारे लोग जो ट्रेड करते थे वो बाढ़ में बह गए अचानक से। तो ये थोड़ा सा बात गले के नीचे नहीं उतर रही है। वही मैं कह रहा हूं कि ये सारे जो कॉजेज हैं वो पूरी सिविलाइजेशन के कोलैप्स के रीजन को या पूरी सिविलाइजेशन के कोलैप्स को उस जिस तरह से सटीक तौर पर बताना चाहिए, एक्सप्लेन करना चाहिए, वो नहीं कर पा रहे हैं। क्लियर? इट अपियर्स, ऐसा लगता है, ऐसा समझ में आता है देखने पे, that a strong unifying element perhaps that Harappan state. अब देखो फिर थोड़ा सा और एजम्पशंस पे जाते हैं कि चलो इनमें से जितने कॉजेज हमने अभी पढ़े हैं, ऐसा क्या, ऐसा हो सकता है, ऐसा हुआ होगा कि पहले इस तरह के जो बड़े इंपैक्ट हैं वो कहाँ आए होंगे, वो जो स्ट्रॉन्ग यूनिफाइंग एलिमेंट है इस सिविलाइजेशन के, इसको बहुत अच्छे से समझो ताकि डाउट ना रहे, ठीक है। वीडियो को बड़े ध्यान से अटेंटिवली देखा करो तो आपको बिल्कुल भी डाउट नहीं रहेगा, इतना मेरा दावा है। तो ऐसा लग रहा है कि स्ट्रॉन्ग यूनिफाइंग एलिमेंट्स जो हैं, ये स्ट्रॉन्ग यूनिफाइड एलिमेंट्स जैसे कि कुछ जिन जो पूरी सभ्यता को बांध के रखते थे, यूनिफाइंग एलिमेंट का मतलब है यहाँ पे जो पूरी सभ्यता को मैनेज कर रहे थे, शायद जैसे हड़प्पा जैसे बड़े शहर हो गए, मोहनजोदाड़ो जैसे बड़े शहर हो गए, जो चीज़ों को शायद यूनिफाई करके रख रहे थे, तो ये यूनिफाइंग एलिमेंट यहाँ पे मेंशन किया गया। क्लियर है? तो जो बड़े शहर थे जैसे कि हड़प्पा वगैरह, अब यहाँ पे क्या हुआ होगा, ठीक है, यहाँ पे ये वाली सिचुएशन, ये जो कॉजेज अभी हमने पढ़ा, चाहे वो डिफॉरेस्टेशन का कॉज रहा होगा, डिफॉरेस्टेशन नहीं मान लो, हम यहाँ पे फ्लड मान लेते हैं, ठीक है, फ्लड मान लेते हैं, या और भी जो आपने दो तीन रीजंस पढ़े हैं, डिजीजेज वगैरह मान लेते हैं, ड्राइंग अप ऑफ रिवर्स मान लेते हैं, जैसे हड़प्पा भी नदी किनारे, रावी नदी किनारे, तो या तो एक्सेसिव फ्लड आई होगी या फिर ड्राइंग अप ऑफ रिवर जैसी सिचुएशन हो गई होगी। तो हम मान लेते हैं कि पहले इस तरह के जो कॉजेज हैं, ये कॉजेज कहाँ पे दिखाई दिए होंगे, ये कॉजेज दिखाई दिए होंगे उन शहरों में जो शहर सबसे इंपॉर्टेंट थे और शायद ये नर्व्स थे, ये मेन नर्व्स थे पूरे सिविलाइजेशन के, ठीक है। तो यहाँ से सारी चीज़ें रेगुलेट होती थी, यहीं से सारी चीज़ें मैनेज हुआ करती थी। तो ऐसा हुआ होगा कि सबसे पहले ये जो बड़े शहर थे, ये बड़े हड़प्पन स्टेट थे, मतलब जैसे हड़प्पा ही हो गया, ये खत्म हुए होंगे या इनमें इस तरह की सिचुएशन बनी होगी। क्लियर है? This is evidenced by the disappearance of seals, क्योंकि जैसे जो सही मायने में यूनिफाइंग आर्टिफैक्ट्स हैं जो कि पूरे सिविलाइजेशन में एक तरह से हैं, जैसे सील हो गई, वेट्स हो गए, स्क्रिप्ट हो गया, ये सब कुछ क्या है, आपको पूरा यूनिफाइंग मिला है। तो अब इसमें कुछ कुछ ऐसे शहर रहे होंगे जो इस चीज़ को रेगुलेट करते रहे होंगे या जिन्होंने इस चीज़ को मैनेज करा होगा कि यार देखो ये चीज़ हमारी यूनिफाइंग रहनी भी चाहिए, तभी हमारा पूरा सेटलमेंट जो है बहुत अच्छे से मैनेज हो पाएगा। क्लियर है? तो हो सकता है कि <clears throat> यहाँ पर हमें ऐसी सिचुएशन मिली होगी। अच्छा, एविडेंसेस भी मिले हैं कि सील हो गई, स्क्रिप्ट हो गई, ये जो Beads वगैरह है, पॉटरी या बर्तन बनाने का जो पैटर्न है, ठीक है, इसमें एक तरीके का हमें शिफ्ट देखने को मिलता है। स्टैंडर्डाइज वेट सिस्टम वगैरह है, इससे भी हमको शिफ्ट देखने को मिलता है, लोकल वेट्स देखने को मिल जाते हैं। तो माइट भी ये जो सेंट्रलाइज अथॉरिटी थी या यूनिफाइंग अथॉरिटी थी या यूनिफाइंग एलिमेंट्स थे, इनमें डिक्लाइन आ गया होगा। जब डिक्लाइन आया हो गया तो फिर हमें ये शिफ्ट देखने को मिलता है कि जो छोटी छोटी साइट्स थी, अब इनको मजबूरी में क्या करना पड़ा होगा, अपने लोकल तरीके से चीज़ों को करना पड़ा होगा, यानी अपना खुद का पैटर्न डेवलप करना पड़ा होगा। वो जो पैटर्न जो पहले चल रहा था वो पैटर्न इन्होंने थोड़ा सा चेंज कर दिया। और जैसे वेट की बात करूँ तो वेट पूरे इंडस वैली सिविलाइजेशन में आप देख रहे हो कि जो वेट एंड मेजरमेंट का सिस्टम है वो यूनिफाइड है। लेकिन आगे जाके हमें क्या देखने को मिल रहा है कि जो स्टैंडर्डाइज वेट सिस्टम था इसको local weight and measurement system ने रिप्लेस कर दिया। तो जो local weight and measurement system है ये माइट भी ऐसा ही पॉसिबल हुआ होगा जब इनके बीच में ट्रेड रिलेशंस भी लगभग लगभग मर रहे होंगे, खत्म हो रहे होंगे, ड्राई अप हो रहे होंगे, है ना, तभी तो, क्योंकि अगर यूनिफाइंग ट्रांजैक्शन सिस्टम बना रहता तो इनको डर रहता कि यार फिर हम कैसे बड़े सेटलमेंट के साथ ट्रेड कर पाएंगे। तो बड़ा सेटलमेंट अब यहाँ पे शायद नहीं है, इसलिए अब जो लोकल पैटर्न है वो लोकल पैटर्न यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। इसके बाद decline and abandonment of the cities, तो एक तो लोकल वेट वगैरह दिख रहा है, फिर हमें शहर छोड़ के भी लोग जाने के एविडेंसेस मिल रहे हैं, मतलब ये प्रमाण देखने को मिल रहा है कि लोग अपने उन जगहों को छोड़ के जा रहे हैं, पूरी तरीके से परित्यक्त टाइप का देखने को मिल रहा है आपको। तो ये जो है ये इसीलिए होगा कि वहाँ पे लोगों को लगा होगा कि यार हमारा जो मेन कंट्रोलिंग सेंट्रलाइज अथॉरिटी था वो तो अब रह नहीं गया है, तो हमारा नुकसान होगा, ना ट्रेड हम अच्छे से कर पाएंगे, ना एग्रीकल्चर की एक्टिविटी अच्छे से हम कर पाएंगे, तो हम शायद दूसरी जगह पर अब हम मूव करते हैं जहां पर हम प्रॉपर तरीके से आगे अब काम करेंगे, या फिर लाइवलीहुड तलाशने ये लोग निकल गए होंगे। तो ये हमें देखने को मिलता है। The subcontinent would have to wait for over. अब देखो वही जो मैं बात कर रहा था कि ये एकदम डार्क पीरियड क्रिएट कर देता है इस सिचुएशन पे आके। जब आप एंड ऑफ द civilisation पढ़ते हैं ना, तो end of the Harappan civilisation जब आप पढ़ते हो तो आपको एक पूरा एक ऐसा समय दिखेगा जिस समय में चीजें जो हो रही हैं वो एकदम समझ नहीं आ रही, बहुत अच्छे से हो रही हैं बट समझ नहीं आ रही। लेकिन उसके बाद जो हमें सेटलमेंट और पैटर्न ऑफ सोसाइटी देखने को मिल रहा है, जो social political economic religious inclination मिल रहा है, वो काफी डिफरेंट है इससे। तो ये जो हड़प्पा की स्टेज में गायब हुई चीजें इस लेवल तक आने में इस पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट को कितना वेट करना पड़ेगा। The subcontinent would have to wait for over a millennium. समझ रहे हो आप, मतलब हजारों सहस्त्राब्दियों जिसको आप कहते हैं, सौ साल तक का जो टाइम है, कई सौ साल जो है वो वेट करने पड़ेंगे। अब इसके बाद फिर आप देख रहे हो कि धीरे धीरे करके इंडिया के नॉर्दर्न पोर्शन की तरफ आपको छोटे छोटे शहरों का डेवलपमेंट ऑब्जर्व होगा, जिसको हम सेकेंड और थर्ड चैप्टर तक लेके जाएंगे। तो इसके बाद फिर पूरा जो है वो जो दो तीन चैप्टर है ना आगे के history में, इसी में वो पूरा इसी को इस ये जो हचड़ पचड़ मची हुई है ना, ये जो पूरा सिस्टम डेवलप हो रहा है, नए तरीके का जो पैटर्न सोसाइटी का डेवलप हो रहा है, इसको पढ़ने में ही पूरा निकल जाएगा। तो पहले आप सोसाइटी, फिर पॉलिटिकल सिस्टम, फिर इकोनॉमिक सिस्टम क्या है, फिर साथ में फिलोसॉफिकल रिलीजियस चेंजेस हो रहे हैं, वो पूरा दो तीन चार चैप्टर तक पढ़ोगे आगे जाके। तो ये जो नया है पैटर्न, ये नए पैटर्न को यानी नए शहरों को विकसित होने में अच्छा खासा समय लग जाएगा इस पर्टिकुलर रीजन में, ठीक है। चलो, बहुत सारे कारण जो अभी हम चर्चा में थे हमारे, बहुत सारे कारण जो हम डिस्कस कर रहे थे, इन्हीं में से एक कारण जो है और इंडिकेट किया है, है ना, आ, व्हीलर साहब है। हालांकि इनकी बात को नहीं माना गया, उसी समय काफी साल पहले भी डिस्कार्ड कर दिया गया था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। 1947 के आसपास इन्होंने इस तरह की थ्योरी दी है, लेकिन फिर आगे जाके मतलब मार्शल हो गए, व्हीलर हो गए, ये लोग एक अलग तरीके के आ, इंक्लिनेशन पे जा रहे हैं, एक अलग तरीके की थॉट प्रोसेस लेके आ रहे हैं। वो कुछ कुछ एविडेंसेस इनको ऐसा मिला, ऐसा भी नहीं है कि मतलब कुछ भी खा पी के आ गए और बोलना शुरू कर दिया कि नहीं नहीं ऐसा हुआ था, ऐसा भी हुआ था। इनको कुछ कुछ ऐसे एविडेंसेस मिल रहे हैं जिन एविडेंसेस के बेसिस पर ये ऐसा बोलना शुरू कर रहे हैं। लेकिन बाद में क्या हुआ, इसको पूरी तरीके से, मतलब पूरी तरीके से क्या, अभी भी आप मान के चलो कि बड़ा डिबेटेबल है, ठीक है, और।
एक तबका तो पूरी तरीके से इसको डिस्कार्ड कर देता है और अब भी बुक में भी आप देखोगे तो इनको कोई बहुत तवज्जो नहीं दी गई है, ठीक है। फिर भी चूंकि बुक का एक पोर्शन था तो आप समझ लो कि ऐसे भी कुछ लोग हैं दुनिया में जो ऐसी बातें करते हैं कि हड़प्पा के डिक्लाइन के पीछे एक कारण रहा होगा इन्वेजन का, यानी आक्रमण का, कि यार कुछ लोगों ने इन्वेजन किया था। अब ये इसलिए भी था देखो, क्योंकि क्या होता है जो आपका चैप्टर टू history में शुरू होता है ना, तो जो चैप्टर टू शुरू होता है वहां पर वेदास वगैरह का जिक्र आ जाएगा। अब वेदास का जब जिक्र आएगा तो उसके साथ ही आर्यंस का जिक्र आएगा। अब आर्यंस वगैरह क्या है, इनकी जो ओरिजिन वगैरह ट्रेस हो रही है ना, इनमें बहुत कुछ रिलेटेबल चीजें हो रही है ना। यूरोपियंस लोग थोड़ा सा इनसे ज्यादा इजिली रिलेट कर पा रहे हैं। तो <clears throat> एक एक बनाया गया, एक कोशिश करी गई, कॉन्सेप्ट को रिलेट करने की कोशिश करी गई कि माइट भी देखो कुछ और नहीं थे लोग जो आए थे, वो लोग कौन थे, ये लोग आर्यंस वगैरह थे, है ना। और जो हड़प्पा के लोग तो वहीं फिर निपट गए और उसके बाद फिर उनका पता ही नहीं चला। बाहर से बाद में फिर आज के जो मॉडर्न लोग रह रहे हैं इंडिया में, बेसिकली आर्यंस है जो कि बाहर से आए हैं। इस तरह का कुछ ऐसा सीन जो है वो बनाने की कोशिश की गई है। उसके पीछे इन्होंने कारण क्या दिया, तो मार्शल साहब हैं जो खुदाई उदाई में बहुत सारे आ, समय तक लगे हुए थे 1931 में, ठीक है, जॉन मार्शल। तो मोहनजोदाड़ो एंड इंडस सिविलाइजेशन 1931 में अपना ऑब्जर्वेशन इन्होंने दिया है इस <clears throat> किताब में। क्या कह रहे हैं, इनको एक गली मिल रही है, गली लेन, तो इस गली में, लेन में इन्होंने नाम ही इसको क्या धर दिया, डेड मैन लेन, ठीक है, यानी मृतकों की गली कह दो, लाशों से भरी हुई गली कह दो, कुछ इस तरीके से। तो डेड मैन लेन कह दिया इन्होंने। कहा कि एक सकरी सी <clears throat> गली है भैया, ठीक है, तीन से छह फीट के आसपास उसकी चौड़ाई होगी, इतनी भी सकरी नहीं हो गई, छह फीट है, है तो, है ना, <clears throat> पर फिर भी ठीक है, चलो मान लेते हैं। तो तीन फीट के आसपास है तो थोड़ा सा नैरो है, तो तीन से छह फीट के आसपास विड्थ वाली गली है, ठीक है। जब आप इसमें जा रहे हो ना तो <clears throat> आगे जाके एक पॉइंट पर एक गली जो है पश्चिम की तरफ मुड़ेगी, और जब आप पश्चिम की तरफ मुड़ोगे तो वहां पर क्या है कि कुछ आपको देखने को मिलेगा, थोड़ा डरावनी चीजें देखने को, थोड़ा सा सीन बना के बढ़िया सा बता रहे हैं। अब ये क्या कह रहे हैं, अब मिला भी है, ऐसी बात नहीं कि जबरदस्ती का पिक्चर क्रिएट की है। तो उन्होंने कहा कि वहां पर क्या है कि कुछ इंसान है, है ना, एक एडल्ट आदमी है बेचारा, उस एडल्ट आदमी का स्केलेटन मिला है। वो स्केलेटन कैसे, उसके पार्ट ऑफ स्कल, ठीक है, उसके थोरेक्स, छाती वगैरह की हड्डियां और उसकी जो खोपड़ी वगैरह है, ठीक है ना, उसके पार्ट मिले हैं, <clears throat> अपर आर्म का भी पार्ट मिला है ये, ठीक है, इस तरह से कुछ मिला है वहां पे। All in very friable condition, ठीक है। अब वो देखने पे ऐसा लगेगा जैसे थोड़ा सा युद्ध वाली स्थिति में, डरा डरी हुई स्थिति में थोड़ा सा, है ना, <clears throat> ये लोग मरे होंगे। चलो, <clears throat> at a depth of four feet two inch the body lay on its back diagonally across the lane. अब इस तरह से यहाँ पर ये जो शव पड़े हुए हैं वो डायगोनली आड़े तिरछे पड़े हुए हैं, ठीक है ना। <clears throat> चलो, आगे जाके 15 inches to the west were a few fragments of a tiny skull. और आगे जाओ थोड़ा सा तो आप देखोगे कि आपको खोपड़ी के छोटे छोटे टुकड़े और पड़े हुए टाइनी स्कल्स, उसके फ्रेगमेंट मिलेंगे। It is to these remains that the lane was its name. मतलब इसी वजह से इस गली को पूरा नाम दे दिया डेड मैन लेन। मतलब इनका ये एजम्पशन है कि यहाँ पर क्या हुआ होगा कि बड़े पैमाने पर कुछ ऐसा नरसंहार, जेनोसाइड जैसा हुआ होगा, अटैक हुआ होगा, अचानक से कुछ लोग युद्ध के मूड में आए होंगे, अचानक का मतलब कुछ ऐसा आक्रमण जैसा हुआ होगा, भागे होंगे और उनको मारा गया होगा। तो this is the scene that, uh, is created here. चलो फिर आगे ये व्हीलर साहब हैं, व्हीलर साहब अपना ऑब्जर्वेशन देंगे, ठीक है ना। अब ये क्या कह रहे हैं, 16 skeletons of people with the ornaments that they were wearing when they died were found from the same part of Mohenjo-daro in 1925। 1925 के आसपास 16 स्केलेटन मिले हैं इसी एरिया में। जब उस समय लोग ये थे, मरे हैं, उस समय बाकायदा सज धज के आए थे, अपना ऑर्नामेंट्स वगैरह पहने हुए थे, है ना, माला वाला बीड सूट्स जो हड़प्पा में बनती थी उसी टाइप का कुछ बढ़िया शानदार पहने हुए थे, और पूरे ऑर्नामेंट्स के साथ ये स्केलेटन्स हैं वहां पर, ठीक है ना। जब मरे हैं तो बाकायदा उस कंडीशन में रहे होंगे, ताज़े ताज़ा अपना नहा वहा के बढ़िया सब माला वाला लॉकेट वॉकेट सब पहन वहन के आए थे। और इसके बाद फिर जो कुछ भी हुआ हो, जो भी मारधाड़ हुई हो, जो कुछ भी ऐसा क्लैश हुआ हो दो पार्टीज के बीच में, तो ये 16 लोगों का जो है वहां पर आपको शव देखने को मिलता है, मतलब स्केलेटन देखने को मिलता है, ठीक है। मच लेटर इन 1947 फिर व्हीलर जो कि डीजीआई हैं, डीजी हैं मतलब एएसआई के, डीजीआई जैसा कोई डीजी जैसा होता है, डायरेक्टर जनरल महानिदेशक आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। तो ये क्या कह रहे हैं, इन्होंने भी इसको और इसी से रिलेट करने की कोशिश की है। इससे क्या रिलेट करने की कोशिश की है कि देखो जो मैं कह रहा था अभी, इन्होंने कहा कि ऋग्वेद में क्या है कि ऋग्वेद में एक देवता का जिक्र आता है और ये देवता जो है ये बेसिकली क्या है, डेडिकेटेड ही है किस लिए, फाइटिंग के लिए डेडिकेटेड है। ये देवता है इंद्र, ठीक है। फालतू इंद्र का नाम खराब कर दिया इन्होंने, इंद्र तो एंजॉय करने वाले देवता हैं, ठीक है। चलो हाँ भाई साहब, अच्छा खासा एंजॉय करने वाले देवता हैं इंद्र, और इनको बोल दिया कि इंद्र खा-, खाली लड़ने झगड़ने वाले देवता हैं। ऊपर से सुना होगा तो बोला होगा लड़ने झगड़ने का अपने पास टाइम इतना कहाँ है। तो इंद्र जो हैं ये एंजॉय करने वाले बेसिकली देवता हैं, मतलब आज के समय में तो वही हैं। <clears throat> चलो तो ये क्या कह रहे हैं, ये इस एविडेंस को ऋग्वेद से कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आगे जाके क्या हो रहा है कि ऋग्वेद वगैरह में मतलब पूरा जो वेद है चार पार्ट में डिवाइड है, इसमें जो सबसे अर्लीस्ट वेद है वो ऋग्वेद है, और आपकी जो चैप्टर 2 की सोशल, अ, फैब्रिक मिलती है, जो सोशल कनेक्शन मिलता है वो ऋग्वेद से मिलता है। मतलब पूरी जो अर्ली वैदिक सोसाइटी है, स्पेशली जो चैप्टर 2 में आपका शुरुआती जो, अ, सेटलमेंट विकसित हो रहा है उसका कनेक्शन आपको ऋग्वेद से मिलेगा। तो इनका यही कहना है कि यार देखो वहां पर क्या है, ऋग्वेद में <clears throat> इंद्र का जो है मेंशन है, इंद्र एक आर्य वैदिक मतलब वैदिक देवता है, ऋग्वैदिक देवता है, और ऋग्वेद में इंद्र को किस तरीके से पोर्ट्रेट किया गया, फोर्ट डिस्ट्रॉयर, पुरंदर कहा गया, Purandar, the destroyer of fort. पुर का मतलब होता है फोर्ट, तो पुरंदर मतलब द डिस्ट्रॉयर ऑफ फोर्ट, है ना। आर्यन वॉर गॉड कहा है इंद्र को। व्हीलर क्या कह रहा है? व्हीलर कह रहा है कि the Indra is the Aryan war god, उसको पुरंदर भी कह रहे हैं, ठीक है। अब ये सब कुछ बातें हैं। ये देखो यहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें जैसे सिटेडल वगैरह को लिंक करके कह रहे हैं कि देखो हो सकता है ऐसा, माइट भी, लेकिन सारी चीज़ें रिलेट इसलिए नहीं हो रही क्योंकि जब हम बहुत अच्छे से इसको एग्जामिन करते हैं तो एग्जामिन करने के दौरान हमें ये जो शव दिख रहे हैं ना, इनमें से कई सारे जो शव हैं ये अलग अलग टाइम फेज के हैं। क्लियर है? मतलब ऐसा नहीं है कि ये एक ही जनसंहार होगा, जीनोसाइड होगा, तो ऐसा थोड़ी होगा कि पहले हफ्ते में सोमवार को जीनोसाइड हुआ, उसमें दस लोग मरे, उसके बाद फिर ऐसा। तो हमें यहाँ पर एक लंबे गैप में ये जो बॉडीज़ हैं वो मिलती हैं। तो अपेरेंटली यही देखने में लगता है कि हो सकता है ये पूरा जो एरिया था ये शवों को ठिकाने लगाने का एरिया रहा होगा। अब वो जो भी हुआ, वो जैसे भी हुआ, जहाँ भी डेड बॉडीज़ हो तो वो थोड़ा सा केयरलेस तरीके से यहाँ पर डेड बॉडीज़ को जो है प्रॉपर मतलब <clears throat> डिस्पोज किया गया होगा। तो ये सबसे ज़्यादा रिलेट हो रहा है। और ये जो इंद्र वाली थ्योरी है ये ठीक है, वॉर गॉड है, लेकिन जीनोसाइड से कोई बहुत ज़्यादा रिलेट नहीं हो रहा है कि इंद्र आए और मतलब आर्यंस आए और इंद्र के देवता जो है उन्होंने उनको पावर दे दी और फिर ये हड़प्पन्स को मारने दाड़ने लगे, ऐसा कोई चीज़ देखने को नहीं मिलती है। So this is the one of the reason, है ना। चलिए <clears throat> तो होपफुली आपको ये समझ में आ गया होगा। तो बहुत जल्दी से आपके लिए जो कुछ एफर्ट्स चल रहे हैं उनके बारे में समझ लो। क्लास इलेवेंथ के लिए आपका इंसेप्शन बैच जो कि आप शुरू हो चुका है बहुत अच्छे से, थोड़ा थोड़ा इसमें सिलेबस कवर हो रहा है, बहुत बढ़िया से चल रहे हैं हम, बहुत अभी शुरुआत में धीरे से चल रहे हैं, धीरे धीरे इसको आगे बहुत स्पीड अप भी करेंगे। तो ये जो इंसेप्शन बैच है आपका, और इसी तरीके से एक बैच है class 12th के लिए आप लोगों के लिए बच्चों डेडिकेटेड, वो है विक्ट्री बैच, जिसमें इसमें भी हम वैसे ही चल रहे हैं जैसे हम क्लास इलेवेंथ में, बट थोड़ा सा अप्रोच और कॉम्प्रिहेंसिव रहेगी इसमें क्योंकि आपका बोर्ड ईयर है। तो ये बैचेस ऑलरेडी शुरू हो गए हैं। इन बैचेस में अभी भी आप चाहें तो एनरोल हो सकते हैं, आपको बराबर फायदा मिलेगा। और मैं तो कहता हूं बिल्कुल एनरोल हो जाओ, बहुत तेजी से एनरोल हो जाओ। क्लियर है? बेनिफिट लो। क्या बेनिफिट मिलेगा आपको? अब जब आप इस Unacademy के platform पर एनरोल होते हैं तो आपको टीचर के साथ प्रॉपरली इंटरेक्ट होने का मौका मिलता है। सबसे खास बात, मतलब ऑफलाइन टाइप का थोड़ा सा एक्सपीरियंस मिलेगा ऑनलाइन platform पे आपको। फिर टीचर से क्वेश्चन पूछना हुआ तो बड़े आसानी से आप प्रश्न पूछ सकते हैं, ठीक है। लाइव पोल ऑप्शन है यहाँ पर, तो टीचर ने पोल जो है वो दे दिया, आपकी लर्निंग्स आपने एसेस कर ली कि हाँ हमें आता है, या कोई पर्टिकुलर चीज़ पढ़ाई उससे रिलेटेड कोई पोल जनरेट कर दिया तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया कि हाँ मैंने क्वेश्चन कर लिया, मतलब बन रहा है मुझसे, ठीक है। लीडर बोर्ड देख के थोड़ा मोटिवेशन फील होगा कि हाँ बिल्कुल, मतलब सही डायरेक्शन पे है, प्रोग्रेस हमारी जो है वो सही तरीके से जा रही है। फिर स्कॉलरशिप टेस्ट है, अब स्कॉलरशिप टेस्ट आप अटेम्प्ट करिए और आपको बेनिफिट मिलेगा कि आप अपनी पढ़ाई को फंड भी कर सकते हो। देखो तो ये तो मेरे ख्याल से बहुत गर्व महसूस करने वाली बात हो जाएगी आपके लिए। और ये सारे बेनिफिट जब भी लेने जाओगे ना तो भूलना नहीं है क्या कि आपको कोड इस्तेमाल करना है, कोड इंद्र। आप अगर एनरोल हो चुके हो तो आपके मित्र दोस्त यार जो भी जब भी जैसे भी जा रहे हैं जहां पर भी, ठीक है, Unacademy के platform पर कोई भी अगर आप Subscription लेने जा रहे हैं तो आप ये कोड इस्तेमाल करिए, तो इससे आपको फायदा मिलेगा, ठीक है ना। और मेरा भी नाम बढ़िया से थोड़ा सा यूज हो जाएगा कि चलो टीचर का रेफरेंस आ गया, तो बिल्कुल INDRA इस कोड को आप वहां पर एंटर करें। क्लियर है। Social school का टेलीग्राम चैनल है जिसको आप ज्वाइन करें, बहुत सारी अपडेट्स के लिए, नोट्स वगैरह के लिए आपको फायदा होगा। और <clears throat> ये जो एंड ऑफ civilisation था ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ऐसा मैं हंड्रेड परसेंट एश्योर्ड हूँ। फिर भी कोई डाउट है तो आप बताइएगा, कोशिश करेंगे रिजॉल्व करने की। अगले टॉपिक के साथ में बहुत जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बने रहिए social school के साथ। Thank you.